वो कुछ ना कुछ बोलना चाहता है। आपको कुछ ना कुछ करना चाहिए और वो लड़का अपने दोस्तों के साथ कुछ ना कुछ कर रहा है। दोस्तों, इस तरह के सेंटेंस को ट्रांसलेट करने के लिए आपको एक फ्रेज वर्ड की ज़रूरत पड़ेगी। तो आइए जान लेते हैं वो फ्रेज वर्ड क्या है। वो फ्रेज वर्ड है समथिंग और the other. Something का मतलब होता है कुछ और इसके साथ और the other जोड़ देने से ये बन जाता है कुछ ना कुछ। तो आइए दोस्तों, इसका इस्तेमाल कैसे होता है इसको समझने के लिए कुछ एग्जाम्पल लेते हैं और अच्छे से समझते हैं। तो सबसे पहले आपको एक सेंटेंस बोलना है और वो सेंटेंस किसी भी टेंस में हो सकता है, जैसे प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर और मॉडल भी हो सकता है। उसके बाद इस फ्रेज वर्ड को जोड़ देना है समथिंग और दी अदर। तो आइए कुछ एग्जाम्पल लेते हैं और अच्छे से समझते हैं। दोस्तों, आपको हमेशा एक बात ज़रूर याद रखना है, जब किसी वर्ड्स वॉवेल वर्ड से शुरू होता है उससे पहले जो आर्टिकल आता है उसे हम दा नहीं दी पढ़ेंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, अदर से पहले जो दा आया है उसे हम दा नहीं दी पढ़ेंगे। और जो वर्ड्स कॉन्सोनेंट से शुरू होता है उससे पहले जो आर्टिकल आता है उसे हम दी नहीं दा पढ़ेंगे। इसलिए आपको कोई कंफ्यूज नहीं होना है। तो आइए कुछ एग्जाम्पल लेते हैं और अच्छे से समझते हैं। आपको कुछ ना कुछ करना चाहिए। You should do something or the other. You should do something or the other. अगला सेंटेंस है, आपके पास कुछ ना कुछ जरूर है। You must have something or the other. You must have something or the other. Next sentence है, वो कुछ ना कुछ बोलना चाहता है। He wants to say something or the other. He wants to say something or the other. Next वाला है, तुम्हें कुछ ना कुछ खाने को मिल जाएगा। You will get something or the other to eat. You will get something or the other to eat. आइए नेक्स्ट वाला देखते हैं, सबको कुछ ना कुछ गिफ्ट मिलेगा। All will get something or the other gift. All will get something or the other gift. कुछ ना कुछ तो है, इसे कैसे ट्रांसलेट करते हैं आइए जानते हैं। इसके लिए आपको बोलना है there is something or the other. There is something or the other. आइए नेक्स्ट वाला सेंटेंस देख लेते हैं, इसके पीछे कुछ ना कुछ तो है। There is something or the other behind it. There is something or the other behind it. वो लड़का अपने दोस्तों के साथ कुछ ना कुछ कर रहा है। That boy is doing something or the other with his friend.